आइए जानते हैं सिंह राशि वालों के बारे में 2023 सितंबर का महीना किस प्रकार व्यतीत होगा। तो जितने भी लियोज सिंह राशि के जातक मेरे साथ यहाँ जुड़े हुए हैं, ये प्रेडिक्शन आप सभी के लिए है। इससे पूर्व भी मैं आप सभी को ये समझा देना चाहती हूँ, विदित करा देना चाहती हूँ कि प्लीज इनको सन साइन से कंफ्यूज मत कीजिएगा। ये सारे राशिफल चंद्र राशि यानी कि आपके हॉरोस्कोपिक राशि के हिसाब से हैं। तो आइए श्रवण करते हैं सिंह राशि वालों का क्या राशिफल निकल कर आता है। सिंह राशि वालों को विशेष सूचना ये देनी है कि थोड़ी सी एनवायरनमेंट में स्ट्रगल्स और परेशानियां बढ़ेंगी आपकी इस महीने, और उस वजह से आप काफी स्टक फील करेंगे। You will feel कि मैं फंस गया हूं या फंस गई हूं, ये जो भी मैं कार्य कर रहा हूं या तो मैं उसमें फंस गया हूं, या कार्य कर रही हूं उसमें फंस गई हूं, या मैं रिलेशनशिप में फंस गई हूं, या मैं जिम्मेदारियों में फंस गया हूं या फंस गई हूं। इस प्रकार की मनोभावना में ही ये महीना व्यतीत होने वाला है आप सभी सिंह राशि वालों का। तो आप सबसे पहले तो सबसे बड़ा निवेदन ये है कि इस महीने आप सभी ने हनुमान जी की या कृष्ण जी की आराधना करनी है, ठीक है। जो सब पहले से करते आ रहे हैं उनके ऊपर तो कृपा हो जाएगी, जहां 100% परेशान होना होगा आप 30-40% में ही निपटारा हो जाएगा। जो नहीं कर रहे हैं वो शुरू कर दें और उसके लिए पूर्ण रूप से सात्विक भी हो जाएं, ठीक है। हनुमान जी की यदि आप आराधना कर रहे हैं तो उसमें करें, उसमें एक प्रसंग रामायण का है जिसमें अहिरावण के बंधन से हनुमान जी ने राम जी और लक्ष्मण जी को छुड़ाया था। वो वाला प्रसंग निकालकर रोज पाठ करना है आपने इस पूरे महीने, और नारायण को अर्पित करना है। नहीं तो इसके ऑल्टरनेट में नारायण की जब जन्म हुआ था कृष्ण जी का जेल में, और वसुदेव जी उनको गोद में लेके निकले और सारे बंधन खुल गए और कैसे वो उन्हें गोकुल में रख के वापस आए, वो वाला अध्याय पढ़ना है निकालकर और रोज नारायण को अर्पित करना है। इन दोनों में से कोई भी एक चीज आपको हर रोज इस महीने करनी है और आप देखेंगे कि जो भी ये कष्ट मंडरा रहे हैं, जो भी मैंने आपको बताया कि थोड़ी सी कष्टदायी स्थिति हो सकती है, आपका मन करेगा कि मैं जहां भी आपकी लाइफस्टाइल चल रही है, चाहे वो वर्क एरिया हो चाहे वो फैमिली हो, जो मन उच्चाट हो रहा है उसमें बहुत बहुत डिफरेंस आएगा। कृपया अपनी मानसिक स्थिति को आपने शांत रखना है। मैरिड एंड मैरिड कपल्स में ये कहना चाहूंगी कि थोड़ी सी अनबन हो सकती है, लड़ाई झगड़े बढ़ने की पूरी पूरी उम्मीद है। लड़ाई झगड़ा अगर बढ़ रहा हो, दूसरा व्यक्ति ना समझ रहा हो, तो आपसे ही निवेदन है आप थोड़े शांत हो जाएं, क्योंकि ऐसा तो नहीं है कि किसी भी रिलेशनशिप में लड़ाई नहीं होती। ऐसा तो नहीं है कि अगर लड़ाई हो गई तो हमने रिलेशनशिप को एंड करना है। अगर इस तरीके की सोच आ गई तो, तो कोई रिलेशनशिप कभी जिंदगी में चलेगा ही नहीं किसी का। इसलिए थोड़ा सा धैर्य धारण करके मस्तिष्क में बिठा लेना है कि महीना कुछ ऐसा है और मुझे इसमें शांत रहना है। और ये जरूरी नहीं है कि सिर्फ आपके कपल मेट के साथ ही हो, हो सकता है आपके मित्र, आपके भाई बंधु, आपके सबके साथ यही सिचुएशन हो। असल में आपकी मानसिक स्थिति ठीक नहीं होगी जिसकी वजह से आप हर किसी को गलत समझ सकते हैं, क्योंकि कोई ना कोई बात कुछ ना कुछ होती ही जाएगी। कभी वर्क एरिया से प्रॉब्लम आ जाएगी, कभी फैमिली एरिया से प्रॉब्लम आ जाएगी, कभी आ, आ, कहीं से कोई संताप आ जाएगा, कुछ याद आ जाएगा, किसी की याद आ गई, कुछ हो गया।
तो ये नेगेटिविटी दिमाग में चलती रहेगी कॉन्टिन्यूअसली, इसको प्लीज आपने त्यागना है और उसके लिए मैंने आपको उपाय बता दिया है, ठीक है। चिंता नहीं करनी है, पुरुषार्थ करना है, एफर्ट करना है और एफर्ट करके इस योग को टाल जाएंगे हम, इजी है, ठीक है। ठान ले तो इजी। और सिंह राशि वाले तो बहुत दृढ़ निश्चयी होते हैं, बहुत अच्छा संकल्प शक्ति बहुत अच्छी होती है सिंह राशि वालों की, ठीक है। तो आइए अब चलते हैं कार्य क्षेत्र में। मैंने बता ही दिया आपको, कार्य क्षेत्र में भी थोड़ी सी प्रॉब्लम्स हम देखते हैं आ रही हैं। आपको ऐसा लगेगा आप अकेले ही सारा काम कर रहे हैं, there is nobody who is helping you out. आपको ऐसा लगेगा कि अगर बिजनेस में पार्टनर्स हैं तो भी मैं ही काम कर रहा हूं अकेले, दूसरा व्यक्ति कुछ कर नहीं रहा। जॉब में है तो आपको लगेगा कि और मेरे ऊपर ही दुनिया भर का लोड डाल दिया है, ये जो लोड है इसको एलोकेट नहीं किया जा रहा, boss is not behaving nicely with me, मेरे को लोडेड किया जा रहा है। तो ये थोड़ा इस तरीके का ही महीना ऐसा समझ लें और थोड़ा सूर्यदेव को जल देना शुरू करें एवरी डे, ठीक है। ओम सूर्याय नमः बोल के, ओम भास्कराय नमः बोल के, और आप देखेंगे कि थोड़ी सी शांति आ रही है, ठीक है। ज्यादा परेशान नहीं होना है, जो मैंने उपाय दिए हैं वो एवरीडे करेंगे तो ऑटोमेटिकली ये, ये जो लोड है ये धीरे धीरे कम हो जाएंगे। स्टूडेंट्स लाइफ में जाते हैं तो हम देखते हैं कि स्टडी लोड बढ़ा हुआ है, तो ठीक है, कोई बात नहीं, उसको पॉजिटिवली रहें, पढ़ने की कोशिश करें। बिना पढ़ाई के तो विद्यार्थी का जीवन नीरस होता है, पढ़ेंगे तभी आगे कुछ बनेंगे। तो अब आ जाते हैं स्वास्थ्य की तरफ। तो स्वास्थ्य में हम देखते हैं कि थोड़ा सा पेट का इन्फेक्शन हो सकता है, पेट में दर्द, शूल उठना, जैसे कहते हैं कि पेट में जैसे सुइयां चुभती है ना, उस प्रकार का दर्द होना, या बैक में पेन होना, सुइयां जैसे चुभती हैं ऐसा पेन होना, या फिर मानसिक संताप बहुत ज़्यादा होना, बहुत ज़्यादा मेंटली हो सकता है इस मेंटल सिकनेस की वजह से, इस टेंशन की वजह से ही ये शूल उठेंगे आपको पेट में और पीठ में। क्योंकि अब डॉक्टर्स ने भी ये कह दिया है कि एंग्जाइटी, फियर और सैडनेस की वजह से आपकी बॉडी रोगों को इन्वाइट करती है या रोगों को अंदर पैदा कर लेती है और नाना प्रकार की परेशानियां होती हैं। कृपया इनसे बचें। मेडिटेशन करें, प्रभु का ध्यान करें, स्तोत्र सुन लें, उससे नर्वस सिस्टम शांत होता है। इधर उधर की बातों पे ध्यान न जाने दें। अपने आप को अपने आत्मीय जनों से घेरें और उनके प्रति जो भी नेगेटिव आपके मन में आ रहा है वो उनको स्ट्रेट मुंह पे बोल दें, अपने मन में ना रखें, नहीं तो आपको डिप्रेशन होगा। Share with them, maybe they will help you out, ठीक है। अब हम आ जाते हैं लकी कलर की तरफ। तो लकी कलर निस्संदेह रूप से निकल कर आ रहा है व्हाइट, शांति का प्रतीक। तो आप एक ये उपाय कर सकते हैं, शिवलिंग को पूरी रुई से, रुई को पहले गीली करिए, शिवलिंग को पहले नहला दीजिए, उसके बाद रुई से पूरा शिवलिंग ढक दीजिए और ओम नमः शिवाय का 5 माला जाप एवरीडे करके आप महादेव को अर्पित कर सकते हैं। और आप देखेंगे, और निष्काम अर्पित करना है, कुछ मांगना नहीं है, आप देखेंगे कि ये जितनी भी कठिनाइयां हैं धीरे धीरे आपके जीवन से विलीन होनी शुरू हो जाएंगी। तो आशा है महीना आपका बहुत सुंदर व्यतीत होगा। आप प्लीज उपायों को करें, महादेव का नाम लें और महाकाल की कृपा से महीना आपका बहुत सुखद व्यतीत हो। धन्यवाद।